अच्छी खबर यह है, तेल सस्ता होने वाला है इंडिया में। पाकिस्तान में तो खैर डबल महंगा हो गया है, तीस रुपया एक बार बढ़ाया, फिर तीस रुपया एक बार बढ़ाया। हम पाकिस्तान की ऐसी चर्चा करते हैं जैसे मेरे बगल में विकास बैठा है, मैं उसकी कहानी सुना रहा हूं आपको। फिलहाल के लिए आप ये समझिए कि भारत में तेल सस्ता होने वाला है, प्रोवाइडेड भारत सरकार इस खबर को सब जगह अच्छे से पहुंचा दे कि दुनिया में तेल सस्ता होने वाला है। बोले गुरुजी आपको कैसे पता चल गया दुनिया में तेल सस्ता होने वाला है? अंतर्यामी है, अखबार पढ़ते हैं हम, जागृत रहते हैं, आप भी पढ़िए। दुनिया में तेल सस्ता होने वाला है, इसके पीछे का सबसे बड़ा प्रमाण यह है कि जिन तेरह देशों की वजह से इस पूरी दुनिया के अंदर महंगाई बढ़ी थी, फाइनली वो मान गए हैं कि हम प्रोडक्शन इंक्रीज कर देंगे। गुड न्यूज है ये। हो सकता है आपको अभी रियलाइज ना हो रहा हो, आपको लगे अरे होगा जाने कब, अब भी से सब शुरू हो जाएगा, देखना आप, रुझान आने शुरू हो जाएंगे। बस सरकार को याद दिलाते रहना कि अंतरराष्ट्रीय कीमतें गिर गई हैं। सुनिए ध्यान से, कहानी क्या है मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड में ले जाकर समझाता हूं, जल्दी से सुनने का प्रयास करिए। अपनी कहानी के अंदर एक किरदार है और उस किरदार का नाम है organisation of petroleum exporting countries, जिन्हें आप opec के नाम से जानते हैं। opec, जिसकी स्थापना 1960 के अंदर हुई थी, जिसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रेलिया के अंदर है। वियना जो कि ऑस्ट्रिया के अंदर है, माफी चाहिएगा, वियना ऑस्ट्रिया के अंदर है, जिसमें तेरह देश शामिल हैं। और इन देशों को संगठित करने का जो उद्देश्य था, मतलब इससे फुल फॉर्म क्या है, ऑर्गेनाइज, तेरह देश हैं, organisation of petroleum exporting countries, यानी कि तेरह देशों का वो संगठन। और इसकी स्थापना जब हुई थी तो बगदाद समिट के माध्यम से हुई थी। बगदाद सम्मेलन हुआ था इराक की राजधानी के अंदर। वहां पर यह निर्णय लिया गया था कि दुनिया के जितने भी तेल बेचने वाले देश हैं, ये अपने हितों का संरक्षण करने के लिए क्यों ना एक साथ एकत्रित हो जाएं, और उनका एक साथ एकत्रित होना ही organisation of petroleum exporting countries बनाया। शुरुआत में पांच देश एक साथ मिले थे, लेकिन सेकंड राउंड में आठ और देश मिल गए और कुल मिलाकर निर्माण हुआ opec का। और वर्तमान में ये तेरह देश दुनिया का लगभग आधा तेल बेचते हैं। अच्छा साहब, अब ये जो तेरह देश हैं, इन्होंने बहुत बुरे दिन देखे। बहुत बुरे दिन क्या देखे, मैं आपको बात बताता हूं, मतलब समय जो है ना वो किस प्रकार से फेरी खाता है। बुरे दिन साहब इन्होंने ऐसे देखे कि जब 2019 के बाद से 20, 21 जब कोरोना आया तो हुआ क्या जनाब, कोरोना काल में आप लोगों ने इनसे तेल मंगवाना कर दिया बंद। आप सबने गाड़ी चलाना बंद किया, गाड़ी चलाना बंद किया तो लोगों ने भाई घर के अंदर लॉकडाउन में थे, गाड़ी भी चलाते तो क्या घर पे ऑन थोड़ी करके रखते, तो ऐसी स्थिति में आपने गाड़ी चलाना बंद किया, ऑयल की डिमांड कम हुई। ऑयल की डिमांड कम हुई तो डिमांड कम होने पर स्थिति ऐसी आ गई कि अंतरराष्ट्रीय लेवल पर ऑयल की कीमतें, जो अपन कहते हैं ना क्रूड ऑयल, उसकी कीमतें जीरो डॉलर तक आ गई। आप पूछेंगे क्या फ्री में बट रहा था क्या? हाँ भाई, क्योंकि स्टॉक करने में ज्यादा खर्चा आ रहा था।
तो कई जगह तो ऐसी परिस्थितियां बनी कि तेल ले जाओ ताकि हम उसको रख रहे हैं ना अपने पास में, वो ज्यादा महंगा पड़ रहा है, निकाल तो रखा है हमने, अब उसको होल्ड कहां करें, इसको तुम अपने साथ ले जाओ, वो वाली स्थिति आई। तो ऐसी स्थिति में तो ये जो परिस्थितियां आई, इससे उबर गए अपन 2022 में। क्यों? क्योंकि जैसे ही कोरोना गया, कोरोना के तुरंत जाते ही हम सबके पास में ऑप्शन आया कि हम लोग तेल का उपयोग करें, दुनिया वापस से इकोनॉमी बूम करने लगी। इस बात से अब ये लोग नाराज हो चुके थे। इनने कहा बेटा जब जीरो डॉलर पर पहुंच गया था, यानी ऑलमोस्ट मतलब वैसे चालीस डॉलर तक गया था अंतरराष्ट्रीय स्तर पर, लेकिन कई जगह ऐसी स्थितियां भी आई थी, तो बोले बेटा जब इतना बुरी तरह नीचे आया तब तुम लोग साथ में नहीं आए, लेकिन अब जब दिन अच्छे आए हैं तुम हमसे कहते हो कि तेल की कीमतें बढ़ा दो। तो अब देखो, अब इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करो कि इन लोगों ने किस बात का बुरा माना कि जब तेल की कीमतें नीचे गिर रही थी तो कोई यह कहने नहीं आया कि तेल की कीमतें ज्यादा ले लो। अब जब मांग बढ़ रही है और हम लोग उत्पादन कम कर रहे हैं तो तुम लोगों को महंगा तेल मिल रहा है। आपको मालूम होगा रूस यूक्रेन का क्राइसिस जब हुआ तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतें 140 डॉलर प्रति बैरल तक छू गई। यह स्थिति इतनी विकट हुई कि 140 डॉलर प्रति बैरल तक जब तेल की कीमतें छुई तो दुनिया भर के देशों में तेल की कीमतों में भयंकर इजाफा हो गया। हाल में अमेरिका का हालात यह है कि वहां पर लोकल तेल की कीमतों में चौवन परसेंट तक इंक्रीमेंट अमेरिका में आ चुका है, जो कि दुनिया में सब कुछ कंट्रोल करने की ताकत रखता है। यह स्थिति जब आने लगी तो रूस यूक्रेन क्राइसिस में दुनिया भर के देशों ने रूस से तेल मंगाने पर पाबंदी लगाने का निर्णय लिया। तो कुल मिलाकर के यह होने लगा कि अगर रूस से भी तेल नहीं मिला और इन देशों ने भी तेल पैदा नहीं किया, ज्यादा मात्रा में नहीं निकाला, तब तो महंगाई और ज्यादा बढ़ जाएगी। ऐसी स्थिति में बाइडेन जो है वो सऊदी अरब आने के लिए तैयार हुए। छोटी मोटी बात नहीं है, बड़ी बात है, ध्यान से सुनिए, रस लीजिए पूरा। वाह, आज हमारे एक मित्र ने चाय बनाई है, बहुत शानदार बनी। तो भाई साहब अब क्या हुआ कि बाइडेन ने सऊदी अरब आने का निर्णय लिया। किस बात पर? कि भाई मैं जाकर के सऊदी अरब पहुंचूंगा और इन लोगों से कहूंगा, क्योंकि इन सबका बॉस एक तरीके से सऊदी अरब ही है, इनको कहूंगा कि भाई साहब एक तरफ तो रशिया से तेल हम लेना नहीं चाहते क्योंकि उसको पनिशमेंट देना चाहते हैं, दूसरी तरफ तुम लोग तेल का उत्पादन बढ़ा नहीं रहे, एक काम करो तुम लोग तेल का उत्पादन बढ़ाओ ताकि हम लोग रशिया पर अच्छे से पाबंदी लगा पाए। तो देखो आज से सात दिन के भीतर भीतर क्या हुआ आप वो सुनिए। यूरोपियन यूनियन जो कि अधिकतर तेल अभी तक 24 परसेंट यूरोपियन यूनियन की आवश्यकता की पूर्ति रूस से निकला हुआ तेल ही कर रहा था, यूरोपियन यूनियन ने अभी 31 तारीख को यह निर्णय लिया कि हम रूस से तेल लेना बंद कर देंगे, धीरे धीरे, है ना, ग्रेजुअली। बंद तब करेंगे जब ये तेल पैदा करने वाले देश जो हैं ये ये कहने लगे कि हां आप हमसे तेल ले लो। तो बाइडेन सऊदी अरब की यात्रा पर आ रहे हैं और उनके आने से पहले इन देशों ने एकत्रित होकर के यह निर्णय लिया। क्या निर्णय लिया कि चलो जहां हम पहले चार लाख बत्तीस हजार ये बैरल क्रूड ऑयल पैदा कर रहे थे, रिफाइन करके निकाल रहे थे, उसके स्थान पर छह लाख अड़तालीस हजार बैरल क्रूड ऑयल हम पैदा करेंगे। यानी कि ऑयल उत्पादन में लगभग दो लाख बैरल क्रूड ऑयल पैदा करने का निर्णय ले लिया गया है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? यदि इतना ज्यादा ऑयल का उत्पादन होगा तो स्वाभाविक है कि डिमांड के अनुसार सप्लाई आ जाएगी। सप्लाई आने पर अंतरराष्ट्रीय स्तर पर तेल की कीमतों में कमी आ जाएगी। इस कहानी को आप दूसरे तरीके से भी सुन सकते हैं। दूसरे तरीके से क्या कि opec नामक जो देशों का समूह है, इन्होंने शुरुआत में तो यह सोचा कि बेटा अब तुम लोगों की मजबूरी है कि रशिया पे तो पाबंदी लग गई है तो तेल तुम हमसे ही खरीदोगे। इस चक्कर में इन्होंने तेल सस्ता नहीं किया था। लेकिन इंडिया जैसे देशों ने बाईपास क्या निकाल लिया, रशिया से सस्ता तेल मंगाना शुरू कर दिया। इससे इन्हें लगा कि जब सप्लाई कहीं और से सस्ता तेल होगा तो कोई हमसे क्यों खरीदेगा। यह भी दूसरा कारण है कि इन्होंने प्रोडक्शन बढ़ाने का निर्णय लिया। कुल मिलाकर अर्थ यह है कि दुनिया में तेल की उपलब्धता और होने वाली है, जिसकी वजह से तेल सस्ता हो जाएगा। अब मैं एक जानकारी और आपको दे देता हूं। बाइडेन के आने से यह प्रभाव पड़ रहा है, यह तो सही है, लेकिन बाइडेन की यहां पर एक हार भी हुई है, मैं वो भी बता देता हूं। बाइडेन आने से पहले ही सऊदी अरब से कहे कि भैया सुनो, तेल की कीमतें बढ़ाओ, पहले तेल का उत्पादन बढ़ाओगे। सऊदी ने कहा ठीक है बढ़ा देंगे। और दूसरा जो एक दूसरा संगठन है ना आप लोगों का, जिसका नाम है OPEC plus, organisation of petroleum exporting countries plus. Plus का मतलब तेल उत्पादन करने वाले जो तेरह देश हैं, इनके अलावा दस देश और, उन दस देशों का माई बाप जो है वो रशिया है। जैसे opec का माई बाप सऊदी अरब है, ऐसे ही opec प्लस का माई बाप जो है वो रशिया है। तो बोले रशिया वालों को तुम अपनी मीटिंग में नहीं बुलाओगे, वियना वाली मीटिंग में नहीं बुलाओगे, और जो तुमने अभी कहा है कि तुम लोग उत्पादन करोगे छह लाख अड़तालीस हजार बैरल तेल का, अब उस तेल के उत्पादन में तुम रशिया का आउटपुट काउंट नहीं करोगे।
इन सबने कहा सुनो सर, आपकी जरूरत अपनी जगह है, हमारी उत्पादकता हमारी जगह है, और ऐसी स्थिति में रशिया को हम बिना साथ लिए रह नहीं सकते। यही कारण है कि इन्होंने रशिया को इस मीटिंग से बाहर नहीं निकाला, यानी कि अमेरिका का प्रभाव इतना भी नहीं था कि रशिया को कोई काउंट किए बिना रह जाता। ठीक है, तो अब आपके मन में जिज्ञासाएं पनप रही होंगी, कौन-कौन देश हैं, क्या-क्या हैं, वो सारे तथ्यात्मक जानकारी मैं आपको यहां पर दिखाने का प्रयास कर देता हूं। आप एक बार के लिए इन सब चीजों को यहां से देख लीजिए। ये सारी खबरें हैं। OPEC ने एग्री कर दिया है। तेल आपको कुल मिलाकर इतना समझना चाहिए कि सस्ता होने वाला है। इसकी जानकारी आपको यहां से मिल सकता है कि ट्विटर के जो टॉप ट्रेंड है उसमें OPEC चल रहा है। हो सकता है आपके लिए ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो, लेकिन दुनिया की जेब इसके वजह से बहुत आसान हो जाएगी, जीना आसान हो जाएगा, इसलिए ये आपके लिए महत्वपूर्ण खबर बनता है। OPEC ने अपने द्वारा ये फैसला कर लिया है। फैसले की खबरें मैंने आपको दिखा दी। OPEC के अंदर कौन-कौन से देश आते हैं वो देख लीजिएगा। वेनेजुएला, देखिए दुनिया में यदि तेल के सबसे ज्यादा ज्ञात भंडार अगर कहीं हैं, अगर तेल के सबसे ज्यादा ज्ञात भंडार अगर कहीं हैं तो वो वेनेजुएला के अंदर हैं। हाँ जी, जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बता दीजिए कि वेनेजुएला की वो कौन सी झील है जिसके नीचे तेल के सबसे ज्यादा भंडार पाए जाते हैं, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। ऐसे दूसरा देश है इक्वाडोर, साथ में Gabon, Angola, Equatorial Guinea, Nigeria, Algeria, Libya, Kuwait, Saudi Arab, Iraq, Iran, Qatar, UAE, ये वो देश हैं जो कि इसके अंदर शामिल होते हैं। तो opec kya hai? Organisation of petroleum exporting countries, ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। और OPEC प्लस क्या है? इनके अलावा जो अन्य देश हैं जिसमें Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan and Sudan शामिल है, ये मैंने आपको बता दिया है। वेनेजुएला के अंदर कौन सी झील है? अमिया सेठी ने आंसर दे दिया है, मराकाइबो जो है वो इसका नाम है, मराकाइबो। ये वेनेजुएला की वो झील है जिसके नीचे दुनिया का सबसे ज्ञात तेल का भंडार, सबसे बड़ा ज्ञात तेल का भंडार उपस्थित है। ठीक है, तो ये लिस्ट है आपके सामने। कंटेंट क्लास खत्म होने के बाद टेलीग्राम पर उपलब्ध करा दिया जाएगा पूरा कंटेंट, तो परेशान होने की आप लोगों को आवश्यकता नहीं है। ठीक है ना, तो कुल मिलाकर के ये सारी कहानी आपको ये बताने के लिए की गई थी कि आप शांति से सो सकते हैं, तेल सस्ता होने वाला है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, बाकी तो खैर क्या ही देखना है, इसमें मैंने बता दिया सब। सेशन को शेयर कर दो, लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। Unacademy पर अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो हाँ, सुबह के लिए ध्यान रखिएगा, सुबह हमारी स्पेशल क्लास चल रही है साढ़े सात बजे, आप उसमें प्रेजेंट हो। यूपीएससी कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो Unacademy पर इस समय Unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए पचपन हजार से ज्यादा बच्चे हमारे Unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसके अलावा Unacademy के प्रीलिम्स और सीसेट को आप टारगेट करके पढ़ सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में रेज ए हैंड फीचर है, यदि आप टीचर से डाउट पूछना चाहते हैं तो आप डाउट पूछ सकते हैं। प्लस कोर्सेज में हमारे साथ आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसमें प्रॉपर तरीके से पीडीएफ प्राप्त होती है। पीडीएफ के साथ साथ आपको पूरा टेस्ट एनालिसिस होता है, टीचर से बात करने का मौका मिलता है। हमारे आइकॉनिक कोर्सेज के अंदर आप टीचर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं, सारा कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं। ये हमारे सब्सक्रिप्शन का एक और टाइप है जिसे आप आइकॉनिक के नाम से जानते हैं। एसएससी कैटेगरी के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं। मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है एसएससी के अंदर, यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।